बरूफाटक में अमावस्या पर अनूठी प्रथा का निर्वहन किया गया। यहाँ पलास के पत्ते सिर पर डालकर बच्चे नगर में घूमते नजर आए, जिन पर ग्रामीणों ने पानी डालकर अच्छी बरसात की कामना की। देखिए ये रिपोर्ट। ग्राम बरूफाटक में अमावस्या पर बरसों पुरानी प्रथा का निर्वहन हुआ। यहाँ बच्चों ने पलास के पत्ते सिर पर डालकर गीत गाए। वहीं नगर में भ्रमण किया, जहां ग्रामीणों ने उन पर पानी डालकर अच्छी बरसात की कामना की। साथ ही बच्चों को अनाज, तेल, आटा, शक्कर व अन्य सामग्री की दक्षिणा भी दी। पंडित हिमांशु जोशी ने कहा कि डोडगली अमावस से किसानों का पर्व शुरू हो जाता है। किसानों के लिए अच्छी वर्षा के लिए बच्चे पलास के पत्तों को सिर पर डालकर गांव में गीत गाते हुए निकलते हैं और इंद्रदेव से क्षेत्र में अच्छी बारिश की कामना करते हैं।
आज जो है डोडगली अमावस है। इस डोडगली अमावस का बड़ा महत्व है। डोडगली अमावस जो है आज से किसानों का पर्व चालू हो जाता है। किसानों के लिए अच्छी वर्षा के लिए बच्चे गांव के कुछ मिल करके एक पलाश के पत्तों को ऊपर अपने सिर के ऊपर रखते हुए गांव में मांग करते हैं, गाना बजाना करते हुए गांव में मांगते हैं और परमात्मा से प्रार्थना करते हैं कि इंद्रदेव हमारे इस क्षेत्र में अच्छी बारिश करना ताकि हमारे यहाँ अच्छी फसल आवे। सर्वे भवन्तु सुखिनः की भावना के साथ ये बच्चे प्रार्थना करते हैं। ग्रामवासी भी बड़े प्रसन्न होकर के, खुश होकर के उनके ऊपर बारिश करते हैं। पत्ते इस कारण रखे जाते हैं कि वो भीगे नहीं, या भीगे तो कम भीगे, तो बच्चे के बच्चों के ऊपर जो है वो बारिश यानी पानी डालते हैं गांव वाले और उनको आटा देते हैं, दाल देते हैं और खाद्य सामग्री के साथ साथ जो है वो नगद भी बच्चों को देते हैं। और बच्चे सब मिलके बाद में जो है वो अलग से एक पार्टी करते हैं। पहले भगवान को भोग लगाया जाता है और सभी लोग वो प्रसाद प्राप्त करते हैं।
गाँव में दो डगली अमावस मांगने को आते एक लोटा लोग पानी डालते खाखरी के पत्ते। पानी अच्छा गिरा अच्छा पानी लाते।
देखा जाए तो ग्राम बरूफाटक में पुरानी प्रथा का एक बार फिर निर्वहन किया गया और अच्छी बारिश की कामना की गई। Bureau report, MP news, Thikri.